Back to my channel. तो हम आज देखेंगे हमें अपने शॉर्ट नोट में क्या क्या मेंशन करना है द हिंदू के शॉर्ट नोट में। तो देखो, पहला हमारा एक आया है कुकी चिन नेशनल आर्मी के, ठीक है, के लिए ये जो न्यूज़ में आया था, तो हमें पॉलिटिकल वो सारी चीज़ें जो उसमें थी कि एमपी ने वीडियो रिलीज किया और उन्होंने क्या बोला, वो सारी चीज़ें तो थी, पर हमारे एग्जाम में ये पूछ सकता है कि कुकी चिन नेशनल आर्मी के बारे में। तो हमको ये जानना है कि ये जो है ये एक सेपरेटिस्ट ग्रुप है, ठीक है, और ये इस्टाब्लिश किया गया था 2008 में, और ये क्रिएट किया गया था सेपरेट स्टेट। ये किस लिए क्रिएट किया गया था आ, कि क्रिएट कर सके एक separate state Chittagong hill tract, कहाँ पे, इन सदर्न बांग्लादेश में है ये, ठीक है। तो यहाँ की ये बात की गई है। और एक चीज़ और आपको जानना है, India is not a signatory to UN refugee convention. तो मैंने जो आपको बोला था एनालिसिस में ना कि हम इसको शॉर्ट नोट में डिस्कस करेंगे, तो वो यही है कि इंडिया जो है वो सिग्नेटरी नहीं है किस चीज़ का, यूएन रेफ्यूजी कन्वेंशन 1951 का, ठीक है। And its 1967 protocol does not recognise refugee. तो मतलब एक हिसाब से ये आप जानो कि जब इंडिया सिग्नेटरी नहीं है यूएन रेफ्यूजी कन्वेंशन 1951 का, तो वो ऐसा उसके लिए कुछ भी नहीं है कि उसको ये चीज़ें फॉलो करनी है, उसको अगर आ गए हैं रेफ्यूजीज़ तो उसको अपने यहाँ रखना है, उनको सर्टन जो भी प्रोटोकॉल्स हैं, जो भी चीज़ें हैं उसको फॉलो करना है, ऐसा नहीं है। पर ह्यूमैनिटेरियन एक एस्पेक्ट से, ठीक है, इंसानियत के नाते इंडिया वो करती है, जैसे आपने उसमें देखा जो भी कर रही थी, फूड प्रोवाइड कर रही थी, वो सारी चीज़ें कर सकती है। पर India is not a signatory to UN refugee convention of 1951। वो कन्वेंशन जो है इंडिया ने, वो उसका सिग्नेटरी नहीं है, इसलिए वो बाध्य नहीं है इस चीज़ के लिए, वो उसको ऐसा कुछ प्रेशर नहीं है, दबाव नहीं है कि उसको ये चीज़ें करनी ही है, उनको रखना है, उनको ट्रीट करना है, वो सारी चीज़ों के लिए इंडिया ने साइन नहीं किया है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। एक आया था बिंड स्कीम, यानी कि जो ओटीटी प्लेटफॉर्म, ठीक है, प्रसार भारती, और ये जो आया था मैंने दिखाया था आपको ना कि ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके लिए क्या पढ़ना है, ये जो BIND स्कीम है, बिंड स्कीम कहते हैं जिसको, ये क्या है, ब्रॉडकास्ट इंफ्रास्ट्रक्चर नेटवर्क डेवलपमेंट है ये। और ये किस चीज़ के लिए है, evaluating possibilities of coming up with an over over the top platform, OTT platforms के लिए है। ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के बारे में आप सब जानते ही होंगे, ठीक है, मोस्टली आजकल उसी पे सारी चीज़ें रिलीज़ हो रही हैं। Prasar Bharati 28 regional channels would become HD programme production के कैपेबल। तो क्या हुआ है प्रसार भारती का, 28 रीजनल चैनल्स जो हैं उसको एचडी प्रोग्राम प्रोडक्शन के लिए उसको कैपेबल किया गया है, मतलब एचडी में अब चीज़ें हो पाएंगी। अब यहाँ पे एक चीज़ और दिखाई, देखिए नेक्स्ट हमारा है India to host summit of global south nation. तो इंडिया क्या करने वाली है, होस्ट करने वाली है समिट ग्लोबल साउथ नेशन का। और ये किसके, जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर हैं उन्होंने सेंड किया है participant from more than 120 countries को, ठीक है। ये चीज़ कि इंडिया होस्ट करने वाली है समिट। किस चीज़ का समिट है ये? ग्लोबल साउथ नेशन, ये याद रखना चाहिए, आ सकता है। Summit which which will be called voice of the global south summit under theme. Theme क्या है? Unity of voice, unity of purpose. तो ये थीम याद रखना है, unity of voice, unity of purpose. तो अगर यूपीएससी में पूछा, यूपीएससी में पूछा तो ठीक है, पर बहुत सारी स्टेट पीएससी एग्जाम्स भी जो कंडक्ट होते हैं उसमें भी ये थीम के बारे में पूछ सकता है। ग्लो तो कि, किस चीज़ का थीम है ये? ग्लोबल साउथ नेशंस जो समिट इंडिया होस्ट करने वाली है उसमें जो थीम है, ठीक है, जो voice of global south summit under theme, कौन सी theme? Unity of voice, unity of purpose, ये याद रखना है, ठीक है। अब नेक्स्ट आएंगे, देखो मैंने कल बोला था कि ग्रीन हाइड्रोजन में जो ब्लू और ग्रीन, ब्लू और ग्रे, उसकी बात की गई है, किसकी? ब्लू, वन मिनट, हाँ, ब्लू और ग्रे हाइड्रोजन की बात की गई है। तो वो मैंने ऐसे आपको ओरली बोल दिया था, रिटर्न में प्रोवाइड नहीं किया था, तो ये चीज़ यहाँ पे मैं लेके आई हूँ। तो पहले हमारा ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में आपने देखा मल्टीपल बार डिस्कशन हुआ है न्यूज़पेपर में, तो हम पूरा यहाँ पे अभी तक का जितना डिस्कशन हुआ है उसकी समरी है यहाँ पे। ग्रीन हाइड्रोजन मिशन की बात की जाए तो ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को क्या और कहते हैं? रिन्यूएबल हाइड्रोजन। इसको क्या कहते हैं? रिन्यूएबल, रिन्यूएबल हाइड्रोजन कहते हैं। ये ऑब्टेन होता है इलेक्ट्रोलिसिस से, ठीक है, इलेक्ट्रोलिसिस, इलेक्ट्रोलाइसिस भी कहते हैं इसको, इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर या इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर, जो भी आपको बोलना हो। Powered entirely by renewable energy, generated no polluting emission, मतलब ये कोई भी पॉल्यूटिंग इमिशंस नहीं जनरेट करता, क्योंकि बोला ही क्या जा रहा है, ग्रीन हाइड्रोजन, मतलब कि पोल्यूशन फ्री की बात यहाँ पे हो रही है। Into atmosphere cleanest and most sustainable hydrogen, मतलब ये कहा जा रहा है कि ये क्लीनेस्ट होगा, साथ ही साथ मोस्ट सस्टेनेबल हाइड्रोजन होगा। सस्टेनेबल मतलब आपको पता ही है कि सस्टेन किया जाना जिससे नेक्स्ट जनरेशन भी यूज़ कर पाए। फिर इसमें आगे है adding renewable energy capacity about 125 gigawatt की बात की जा रही है कि ऐड करना रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी कहाँ तक, अबाउट 125 गीगावाट तक, ठीक है। आउटकम्स क्या क्या हैं? इंक्रीज रिन्यूएबल एडिशन, ठीक है, इंक्रीज करना रिन्यूएबल एडिशंस को। इसके आउटकम्स क्या क्या होंगे इसके बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, पर आज पूरा एक साथ कर रहे हैं तो फिर से हम इसको देख रहे हैं। तो आउटकम्स में है इंक्रीज कर, ये इंक्रीज होगा, इससे रिन्यूएबल एडिशंस होंगे इसके, ठीक है। क्रिएट करेगा जॉब्स, क्योंकि इसमें क्या होगा, अभी जैसे कोई चीज़ बन रही है न्यू टेक्नोलॉजी से कोई चीज़ की जा रही है तो उसमें एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत होगी, तो जॉब क्रिएट्स होगा, ठीक है। तो ये क्रिएट करेगा बहुत सारे जॉब, जिससे एक जो अनएम्प्लॉयमेंट इश्यूज़ हैं वो भी इससे टैकल किया जा सकेगा। और थर्ड है annual green house gas emissions, जो annual green house gas emissions होती हैं उसके भी रिडक्शन का काम यहाँ पे किया जाएगा, वो भी जो है रिड्यूस होगा। बेनिफिट्स क्या क्या हैं? कैन एक्सपोर्ट, इंक्रीज अपॉर्चुनिटी, मतलब ये हमारी अपॉर्चुनिटीज़ इंक्रीज करेगा। मोस्टली हम चीज़ें इंपोर्ट जो कराते हैं, अभी इसमें क्या होगा कि हम अगर अच्छे अमाउंट में ये चीज़ें बना लेते हैं, जैसे कि बात की जा रही है कि ऐड करेंगे 125 गीगावाट renewable renewable energy capacity, तो हम क्या कर सकते हैं, हमारी अपॉर्चुनिटीज़ आई बढ़ी, हम इसको एक्सपोर्ट भी कर पाएँगे। Decarbonisation of industrial mobility and energy sector, तो डीकार्बनाइजेशन होगा, ठीक है। Reduction in dependency on import fossil fuel, तो ये मैंने अभी बोला ना कि मोस्टली हम डिपेंड होते हैं जो इम्पोर्टेड फॉसिल फ्यूल्स होते हैं, ठीक है, तो उसमें भी क्या होगा, रिडक्शन होगा, ठीक है। Development of indigenous manufacturing capabilities, तो डेवलपमेंट किस चीज़ का होगा, indigenous manufacturing capabilities. Indigenous manufacturing capabilities का मतलब ये होता है कि अपने यहाँ ही बनाई गई चीज़ें, यानी कि स्वदेशी चीज़ें होंगी, ठीक है। क्रिएशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट, वही जो बोला ना कि आ, उसमें था कि जॉब क्रिएट होगा, तो वही क्रिएशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट, रोजगार बढ़ेगा। Development of cutting edge and technology, मतलब कटिंग एज टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट होगा। Currently less than one percent global production है, मतलब currently less than one percent global production, मतलब कितना कम है ये आप देख लो। तो इससे क्या होगा, ये हम यूज़ करके ज़्यादा कर पाएँगे production. Create no green house gas emission, तो ग्रीन हाउस गैस इमिशंस जो है उसको रोका जा सकेगा। ग्रीन हाइड्रोजन की बात है कि using renewable energy such as wind और सोलर पावर। अब देखो ये किस तरीके से किया जा रहा है, ग्रीन हाइड्रोजन की बात की जा रही है तो रिन्यूएबल एनर्जी की बात की जा रही है, और इसमें किस चीज़ को यूज़ किया जाएगा इसके लिए, विंड और सोलर पावर को। ग्रे हाइड्रोजन, ग्रे हाइड्रोजन में क्या है, using fossil fuel with carbon dioxide as by product. तो इसमें जो ग्रे हाइड्रोजन, देखो अब ग्रीन हाइड्रोजन हमने पढ़ा ना, तो इसे इसी तरीके ग्रे हाइड्रोजन और ब्लू हाइड्रोजन भी है, उसके बारे में भी हमें जानना है। कई बार क्या होता है, टॉपिक जो होता है उसी से रिलेटेड चीज़ें भी पूछी जाती हैं एग्जाम में। तो ये है ग्रे हाइड्रोजन देखेंगे, इसमें है using fossil fuels with carbon dioxide as by product, ठीक है। दूसरा currently account 95% total hydrogen, total hydrogen production, ठीक है, ये ग्रे हाइड्रोजन का है। ब्लू हाइड्रोजन में है using fossil fuels but paired with carbon capture and storage C C S technology. मतलब ये कहा जा रहा है कि यूज़ किया जाता है फॉसिल फ्यूल्स का, बट ये पेयर पेयर अप होता है किसके साथ, सी सी एस टेक्नोलॉजीज के साथ, और ये प्रिवेंट करता है ग्रीन हाउस गैस को एंटर करने से एटमॉस्फेयर में, ब्लू हाइड्रोजन। इसका एप्लीकेशंस भी बताया गया है। तो एप्लीकेशंस में है यूज्ड इन रिफाइनिंग, किस चीज़ के लिए, use in refining, steel industry और जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वहाँ पे इसका यूज़ होगा। To make ammonia for fertilizer industry, fertilizer industry के लिए अमोनिया, टू मेक अमोनिया मतलब अमोनिया बना के फर्टिलाइजर इंडस्ट्री के लिए भी बेनिफिट्स होंगे, ठीक है, ये एप्लीकेशंस में। Used in transportation and power generation industry, और इस चीज़ को यूज़ किया जा सकेगा कहाँ पे, ट्रांसपोर्टेशन और साथ ही साथ पावर जनरेशन इंडस्ट्री में भी, ठीक है।
तो ये सारी चीज़ें थी जो हमको इससे रिलेटेड आज जो मैंने बोला था ना कि ग्रे और ब्लू के बारे में भी डिस्कस करेंगे, वो मैंने वैसे ही बता दिया था, तो ये भी है, आपको अपने शॉर्ट नोट में लिख लेना है। और बहुत सारे लोग बोलते हैं पीडीएफ प्रोवाइड करने के लिए, तो मैं ये बोलना चाहती हूँ कि जब आप कोई चीज़ लिखते हो तो वो आपको ज़्यादा अच्छे से तैयार होती है। जैसे आपको याद होगा जब हम लोग छोटे थे तो लोग बोलते थे ना लिख लिख के याद करो, तो ऐसा नहीं है कि हम सिलेबस तो हमारा बहुत ही ज़्यादा बड़ा है तो हम ऐसा नहीं है कि सारी चीज़ें लिख लिख के याद कर पाएंगे, पर एटलीस्ट हम ये कर लें कि जो करंट अफेयर की चीज़ें हैं वो एक नोट्स बना लें, ठीक है, कोई भी नोट्स बना लो, चाहे ए फोर साइज का बना लो, ठीक है, या फिर कोई छोटी नोट्स भी बनाता है उसमें लिखते चलो, जो भी चीज़ें आपको कहीं से भी दिख जाए करंट अफेयर्स से रिलेटेड, तो उसमें करंट अफेयर्स की नोट्स होती है ना, उसमें आप सारी चीज़ें लिखते चलो। ये मैं भी करती हूँ तो इसलिए बोल रही हूँ, ठीक है। Thank you so much आप, ठीक है, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ।